ये हेडलाइन पढ़ी आपने? कतर ने हमारे आठ पूर्व नौसैनिकों को मृत्यु दंड दे दिया। तीस अगस्त दो हज़ार बाईस को इन्हें पकड़ा, सॉलिटरी कंफाइनमेंट में डाला और एक महीने बाद भारत सरकार को सूचना दी। और आज इस हेडलाइन में जरा भारत सरकार की प्रतिक्रिया पढ़िए। India says it is deeply shocked. Shocked? हैरान हैं आप? किस बात पे हैरान हैं आप? इसलिए कि आपने कुछ नहीं किया? इसलिए कि आपके लिए नौसैनिकों की जान से ज्यादा जी ट्वेंटी में देश विदेश में अपना डंका बजवाना जरूरी था? इसलिए कि कतर हो, चीन या कनाडा, सब आपको आंख दिखा जाते हैं? या इसलिए कि आपने सेना के नाम पर वोट बटोर कर भी उन्हें यहां लावारिस मरने के लिए छोड़ दिया? हैरानी तब होनी चाहिए थी जब आपको अचानक से ऐसी किसी स्थिति के बारे में पता चला हो, लेकिन तेरह महीने से आपको पता है कि हमारे आठ वीर सपूतों को कतर ने सॉलिटरी कंफाइनमेंट में डाला हुआ है, पर आपने क्या किया? कुछ नहीं। और अब यहां बैठ के डीपली शॉक्ड होने का नाटक कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत की विदेश नीति का बुरा हाल हो चुका है और बस व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के जरिए लोगों में प्रोपेगेंडा फैलाने में इनका ज्यादा जोर रहता है कि कैसे एक आम, कम जागरूक और पढ़ने लिखने समझने का शौक ना रखने वाला एवरेज इंडियन इनके विदेश में डंका बजाने की कहानी पर आंख बंद करके विश्वास कर ले और उसे फॉरवर्ड करता रहे। अरे तो डंका पति जी, तेरह महीने से आप कर क्या रहे थे और अब क्या कर रहे हैं? आगे लिखा है खबर में, it will take up the matter with Qatari authorities. It will, कब? तेरह महीने से आपको पता है उन पर कतर ने जासूसी का आरोप लगाया है। आप जानते थे ये आरोप गंभीर हैं और इसका अंजाम क्या हो सकता है। इस साल भी जून के महीने में जब विदेश मंत्री से इन आठ एक्स नेवल ऑफिसर्स के बारे में पूछा गया तो इनका जवाब ये था।
Uh, Qatar case uh, is different. Uh, my understanding is uh, that uh, there have been three hearings so far. Uh, I think a fourth one is due uh, sometime later uh, this month. Uh, even the uh, full nature of the charges are not entirely clear to us. Uh, but what we are doing is we are giving the strongest possible support uh, to the concerned people, including their legal representation, because we believe that uh, their rights uh, should be uh, fully uh, protected. And, you know, uh, in a, in a situation like this, I think uh, they are entitled.
तभी आठ ऑफिसर्स में से एक की बहन मीतू भार्गव ने ट्विटर पर लिखकर पूछा कि क्या भारत सरकार ने कतर के रहमो करम पर छोड़ दिया है? जयशंकर के इस जवाब तक उन आठों नेवल ऑफिसर्स को सॉलिटरी कंफाइनमेंट में नौ महीने हो चुके थे और उन पर अत्याचार अलग किए जा रहे थे। वो हाथ जोड़कर विनती करती रही कि ये हमारे देश का गौरव है और इन्हें बचाया जाए, लेकिन एफर्ट्स क्या किए गए? ये तो इस बात से ही साफ है कि कतर ने अब मृत्यु दंड दे डाला।
बस हेडलाइन मैनेजमेंट तक सीमित छोड़ दिया है सब कुछ। ऐसी ही एक हेडलाइन देखिए साल दो हज़ार सोलह की, जब ए एन आई कोट करके लिखता है कि पी एम मोदी से कहा गया कि कतर उनका दूसरा घर है, और ये कहते हुए एम ई ए जो उस वक्त सुषमा स्वराज के नेतृत्व में था ने कहा कि कतर में इस तरह की वार्मथ मिली है मोदी जी को कि कतर को उनका दूसरा घर बताया गया। दो हज़ार चौदह में जीत कर आए, सिर्फ दो साल ही सत्ता में हुए थे आपको मोदी जी। वो जो वार्मथ आप महसूस कर रहे थे ना, वो सालों से बनाए गए उस रिलेशनशिप के आधार पर थी जिसकी आपको कतई कद्र नहीं है। और दस साल होने को आ रहे हैं, सोचिए उस वार्मथ का क्या बेड़ा गर्क कर दिया है आपने कि हालात यहां तक पहुंच गए हैं। ये कैसी विदेश नीति है, ना दोस्त बचे हैं ना डरने वाला कोई। ऐसा तो हमारा भारत कभी नहीं था। और ध्यान देने वाली बात यह है कि आग में घी का काम किन किन चीजों ने किया, जरा उसको देखिए और समझिए। पिछले साल जून के महीने में ही पैगंबर मोहम्मद को लेकर आपत्तिजनक बयान देने वाली बी जे पी की प्रवक्ता नुपुर शर्मा केस के बाद कतर वो देश था जिसने सबसे पहले नुपुर के बयान पर घोर आपत्ति दर्ज की थी और भारत से माफी की मांग की थी। भारतीय राजदूत को भी समन किया गया था। डैमेज कंट्रोल के रूप में बी जे पी ने नुपुर शर्मा को फ्रिंज बताकर पार्टी से निकाल दिया था। बी जे पी के एक और प्रवक्ता नवीन कुमार जिंदल ने भी आपत्तिजनक टिप्पणी के साथ नुपुर का समर्थन किया था, तो उन्हें भी निकाल दिया गया था। लेकिन उसका क्या जो सोशल मीडिया से लेकर गोदी चैनलों हर तरफ नुपुर के पक्ष में प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था और आप होने दे रहे थे। उसके बाद विसल ब्लोअर को ही सजा देने पर उतर आए। और हाल ही का वाकया देखिए, जब सही ट्वीट करने से पहले मोदी के ट्विटर हैंडल से एक ऐसा ट्वीट किया गया था जो भारत की लॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन के विरुद्ध था। वो ट्वीट था ये: Deeply shocked by the news of terrorist attacks in Israel. Our thoughts and prayers are with the innocent victims and their families. यहां तक ठीक था। We stand in solidarity with Israel at this difficult hour. इस ट्वीट में Israel का समर्थन था, जिसके बाद से I stand with Israel के पोस्ट और कवरेज यहां भारत में दिखने लगे। इतना ही नहीं, फिलिस्तीन के साथ खड़े होने पर किसी ने पोस्ट भी कर दिया हो तो उसकी नौकरी पर बनाई। मोदी के इस ट्वीट ने हमारी उस न्यूट्रल पोजीशन को बहुत ठेस पहुंचाई जो दशकों से हमने बनाए रखी है। इस ट्वीट में फिलिस्तीन की जमीन किस तरह दशकों से Israel ने छीन ली और जुल्म किए, उसका जिक्र तक नहीं था। कतर उन देशों में से है जिनका पूरा समर्थन फिलिस्तीन के लिए है। आवेश में आकर मी my self के ऑरा में जीकर अपने घरेलू वोट बैंक को खुश करने के लिए ट्वीट करके ना विदेश नीति और डिप्लोमेसी नहीं की जा सकती है। कथनी और करनी में भी फर्क रखकर कुछ नहीं किया जा सकता। वर्ल्ड is watching कहते हैं ना हम, तो दुनिया आपके शब्द और आपके एक्शन दोनों पर नजर रखती है।
कई दशकों से कतर के साथ हमारे दोस्ताना संबंध रहे हैं। साल दो हज़ार आठ नवंबर में डॉक्टर मनमोहन सिंह कतर जाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री थे और उनके जाने के बाद से ही कतर और भारत के आपसी संबंध काफी बेहतर होने लगे थे। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमाद अल थानी भारत आए थे दो हज़ार पंद्रह में और दो हज़ार सोलह में नरेंद्र मोदी कतर गए, उस वक्त का ही ये ट्वीट भी है। दो हज़ार अठारह में सुषमा स्वराज कतर जाने वाली पहली भारतीय विदेश मंत्री थी। साल दो हज़ार इक्कीस में भारत कतर के टॉप फोर एक्सपोर्ट डेस्टिनेशंस में से एक बना। कतर के इंपोर्ट्स में से टॉप थ्री सोर्सेज में से एक है भारत कतर और भारत का बायलैटरल ट्रेड है पंद्रह बिलियन डॉलर, जिसमें से तेरह बिलियन डॉलर का तो कतर के से सिर्फ एल एन जी और पी एन जी ही हमारे यहां आता है। कतर और भारत के बीच के डिफेंस कोऑपरेशन को ही दोनों के रिश्तों में पिलर माना गया है। इसमें सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट था दो हज़ार आठ नवंबर में डॉक्टर मनमोहन सिंह का वहां जाकर कतर के साथ India Qatar defence cooperation agreement sign करना। इसी अग्रीमेंट को साल दो हज़ार अठारह में और पांच साल के लिए आगे बढ़ा दिया गया था। इसी कड़ी में इंडियन नेवल और कोस्ट गार्ड शिप्स कतर अक्सर जाते हैं। कतर की Q E N F delegation ने भारत में दो हज़ार इक्कीस में दो मैरीटाइम एक्सरसाइजेज में भी भाग लिया था। उसके बाद सीधा साल दो हज़ार बाईस जून के महीने में पहला बड़ा चैलेंज आया दोनों के रिश्तों में, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया नुपुर शर्मा प्रकरण से। और उसके बाद का सबसे बड़ा चैलेंज खड़ा हो गया है आठ एक्स नेवी ऑफिसर्स को लेकर यह फैसला। कतर में इंडियंस की सबसे बड़ी एक्सपैट्रिएट कम्युनिटी है। पिछले साल इंदौर में हुए प्रवासी भारतीय दिवस समारोह में मॉरिशस के बाद सबसे बड़ा दो सौ दस लोगों का स्ट्रॉन्ग डेलीगेशन कतर से ही था। कतर के डिप्लोमेट्स गजा में भी हमास के कब्जे से दो अमेरिकों को छुड़ाने में कामयाब रहे हैं। वो Israel Gaza युद्ध में मीडिएटर का काम कर रहे हैं। ऐसे में देश की मीडिया से मेरा सवाल है, पिछले चौदह महीने से मोदी के फोन कॉल पर रुका युद्ध या जी ट्वेंटी में मोदी का डंका या मोदी मोदी करने से फुर्सत मिल गई हो तो क्या है गूदा पूछने का? मोदी जी, कोई भी देश आपकी क्यों नहीं सुन रहा? दोस्त भी अब आंख दिखा रहे हैं आपको। है हिम्मत? तुम लोगों की इसी झुकी हुई रीढ़ ने आज भारत को यहां तक पहुंचा दिया है और आज वहां हमारे आठ वीर सपूत बिना किसी गलती के यूं ही सैक्रिफाइस कर दिए जाएंगे। आखिर उनकी क्या गलती थी आपको पता है? वो लोग थे कौन? हाँ, क्या काम करते थे? तो पहले उनके नाम सुन लीजिए। Captain Navtej Singh Gill, captain Saurabh Vashisht, commander Purnendu Tiwari, captain Birendra Kumar Verma, commander Sugunakar, commander Sanjeev Gupta, commander Amit Nagpal, sailor Ragesh. ये सभी अल दहरा ग्लोबल टेक्नोलॉजीज में काम कर रहे थे। ये एक डिफेंस सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है। इस कंपनी के मालिक एक ओमानी नागरिक हैं जिनका नाम है खमीस अल अजमी। वो खुद रॉयल ओमान एयरफोर्स के रिटायर्ड स्क्वाड्रन लीडर हैं। तो गिरफ्तार तो इन्हें भी साथ में किया गया था, लेकिन कतर ने इन्हें नवंबर दो हज़ार बाईस में ही छोड़ दिया। लेकिन हम अपने सपूतों को छुड़ाना तो दूर, ऐसे किसी आरोप से बरी भी नहीं करा पाए और आज उन पर मौत की तलवार लटक रही है।
कंपनी की पुरानी वेबसाइट के मुताबिक ये company Q E N F यानी कतरी एमिरी नेवल फोर्स को ट्रेनिंग, लॉजिस्टिक्स और मेंटेनेंस सर्विस देने का काम करती है। हालांकि ये वेबसाइट अब दिखाई नहीं दे रही, गायब है। अब इसकी एक नई वेबसाइट है और उस नई वेबसाइट के मुताबिक कंपनी का नाम है धारा ग्लोबल। पर अब इस नई कंपनी का क्यू ई एन एफ से किसी भी तरह के ताल्लुक की कोई जानकारी नहीं दी गई है और ना ही कोई जानकारी है उन सात नेवल ऑफिसर्स की जिनका इस कंपनी में अच्छा लीडरशिप रोल रहा था। कमांडर पूर्णेंदु तिवारी जो कंपनी में मैनेजिंग डायरेक्टर थे, उन्हें दो हज़ार उन्नीस में भारत और कतर के बीच रिश्ते बेहतर बनाने के लिए प्रवासी भारतीय सम्मान भी दिया गया था। सम्मान कागजों पर देने की तो जैसे हमें आदत सी हो गई है, जब उस सम्मान के लिए लड़ने की बात आती है तो क्यों मुंह फेर लेते हैं आप मोदी जी? सत्यमेव जयते।